इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी चेंज करवाना चाहते हैं तो दो तरीके से कैसे करवा सकते हैं। अगर आपको इसके बारे में नहीं पता है तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, आपको डिटेल में पता चल जाएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि इग्नू से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। जब आप इग्नू में ऑनलाइन एडमिशन लेते हैं तो वहाँ पर आपसे ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर मांगा जाता है। आप एडमिशन के वक्त जो भी मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी देते हैं, इग्नू से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन उसी पर सेंड किया जाता है। लेकिन कई बार ये होता है कि ये वर्किंग कंडीशन में नहीं होता है, जिसके कारण इग्नू से रिलेटेड जो अपडेट होता है वो आपको सही टाइम पर नहीं मिल पाता है। तो ऐसे में आप ये कर सकते हैं कि जो भी आपका कॉन्टैक्ट डिटेल है, अगर वो वर्किंग कंडीशन में नहीं है तो इसे आप अपडेट करवा सकते हैं। अपडेट आप दो तरीके से करवा सकते हैं। कैसे करवा सकते हैं, पहले ऑफलाइन तरीके के बारे में बात करते हैं। अगर ऑफलाइन करवाना चाहते हैं तो जो भी आपका रीजनल सेंटर है, रीजनल सेंटर पर आपको जाना होगा और उसके लिए आपको रीजनल सेंटर का एड्रेस पता होना चाहिए। रीजनल सेंटर का एड्रेस निकालने के लिए आपको इस वाले वेबसाइट पर आना होगा, इसका लिंक नीचे दिया गया है। आपका जो भी रीजनल सेंटर है यहाँ पर आपको उसी पर क्लिक करना होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आपका दिल्ली थ्री है तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ कॉन्टैक्ट डिटेल में आपका जो भी रीजनल सेंटर है उसका एड्रेस आपको बता दिया जाता है। तो आप रीजनल सेंटर पर जाएंगे और वहाँ पर आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी चेंज करवाने के लिए एक एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना होगा। जब आप रीजनल सेंटर पर जाएंगे और मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी चेंज करवाने के लिए जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो मांगेंगे तो वो आपको कुछ इस तरीके से दिया जाएगा। वो देखने में कुछ ऐसा हो सकता है या फिर ऐसा हो सकता है, लेकिन आपको डिटेल्स सब में सेम ही देना होता है। जैसे कि यहाँ पर अगर आप दिल्ली थ्री रीजनल सेंटर के स्टूडेंट हैं तो आपको कुछ ऐसा एप्लीकेशन फॉर्म दिया जाएगा जिसमें अगर आपको मोबाइल नंबर चेंज करवाना है तो यहाँ पर आपको नया मोबाइल नंबर देना होगा और जो भी आपका पुराना वाला मोबाइल नंबर है जो वर्किंग कंडीशन में नहीं है वो भी यहाँ पर आपको लिखना होगा। और उसके बाद इसे आप सबमिट कर देंगे, यानी कि जो वर्किंग डेज होता है उसमें ये अपडेट हो जाएगा। और अपडेट होने के बाद जो आपका इग्नू का स्टूडेंट मैनेजमेंट पोर्टल है वहाँ पर अपडेट कर दिया जाता है। और अब बात करते हैं ऑनलाइन तरीके के बारे में। अगर आप मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी ऑनलाइन अपडेट करवाना चाहते हैं तो इसके लिए आप आपका जो भी रीजनल सेंटर है उनसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं ईमेल के थ्रू। और ईमेल आपको सेंड कैसे करना है, ईमेल का क्या फॉर्मेट रहेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो ईमेल का ये फॉर्मेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, वहाँ पर आप इसको देख सकते हैं। आपके रीजनल सेंटर का ईमेल आईडी क्या रहता है, पहले आरसी, उसके बाद आपके रीजनल सेंटर का जो भी नाम रहेगा आप नाम लिखेंगे और फिर at the rate IGNOU dot A C dot in. For example अगर आपके रीजनल सेंटर का नाम पटना है तो इस तरीके से लिखेंगे R C Patna at the rate IGNOU dot A C dot in. और ईमेल के सब्जेक्ट में आपको लिखना होगा I want to change mobile number and mail ID. और उसके बाद जो भी आपका इनरोलमेंट नंबर है वो आप यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर प्रोग्राम कोड लिखेंगे और जो भी मोबाइल नंबर आप अपडेट करवाना चाहते हैं वो मोबाइल नंबर आप यहाँ पर लिखेंगे और जो भी ईमेल आईडी आप अपडेट करवाना चाहते हैं वो आप यहाँ पर लिखेंगे और रीजनल सेंटर पर आप मेल सेंड कर दीजिए। उसके बाद पॉसिबल हुआ तो इसको चेंज कर दिया जाएगा, क्योंकि ईमेल करने के बाद बहुत ही कम रीजनल सेंटर की तरफ से इसे चेंज किया जाता है। लेकिन जो मैंने आपको ऑफलाइन तरीका बताया उसमें हंड्रेड परसेंट आपका जो डिटेल है वो अपडेट हो जाएगा। तो पहले आप ऑनलाइन वाले तरीके का इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर ये अपडेट हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो आपको ऑफलाइन रीजनल सेंटर पर जा कर के करवाना होगा। इसके अलावा इग्नू की तरफ से ऐसा कोई पोर्टल नहीं बनाया गया है जिसके माध्यम से आप अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी ऑनलाइन चेंज कर सकते हैं। जो चीज़ें पॉसिबल है वो मैंने आपको बता दिया है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। और अभी तक आपने मुझे Instagram और Twitter पर फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर सकते हैं। और इग्नू से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। सभी का लिंक नीचे दिया गया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.